सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हमारा हम बुल बुले है इसकी ये गुल सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हम बुल बुले है इसकी ये गुल सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा जिगर मुरादाबादी साहब ने कभी कहा था कामियाब मुशायरे के लिए इस मुशायरे के रूह रवा इस मुशायरे को सजाने सवारने और तमाम जितने काम होते हैं मुशायरे के जलसले में उसे करने वाले महतरम मेरे बड़े भाई जावेद नयर साहब को मैं मुबारक बात पेश करना चाहता हूं इस तरह नहीं अगर ताली बजानी है तो मिल के उनके लिए बजा दीजे मैं बहुत मुवारक बात पेश करता हूँ और ये मुशायरा जो काम्याबियों तक पहुँचा है उसमें एक तो आली मरतबत डॉक्टर महमूद हुसैन रह्मानी साहब की मौतबर सदारत और उसके अलावा हमें सरपरस्ती हासिल रही है साबिक एडिशनल एडवोकेट जनरल उत्तरपरदेश जनाब जफर मुस्तफ़ा नयर साहब की हम इनके भी शुक्र गुजार है आईए हदरात अब उस शखसियत के हुजूर मुझे पहुँचना है कि जिसको सुनने के लिए आप बैठे हुए है चंद जुमले मैं सिर्फ अदा करना चाहता हूँ जो मेरे दिल के है शायरी की तीन सो साला रिवायत में मुक्तलिफ लहजों की शायरी हुई महबूब के गुलो लबो रुखसार से रंग लेकर भी शेर तहरीर किये गए बजाए सियाही में कलम डुबोने के जाम शराब में कलम डुबो कर भी शेर तहरीर किये गए लेकिन एक ऐसा शायर जिसने हमारे कौमी और मिली जजबात और एहसासात के मुक्तलिफ रंगों को आबे जमजम के पाकीजा कत्रों में मिला कर शायरी तहरीर की और यू कहा कि अल्लाह मेरे रिस्क की बरकत न चली जाए दो रोज से घर में कोई महमान नहीं है आठ किताबों के मसन्निफ, दो नसरी किताबें, छे शेरी मजमुएं उसके अलावा अर्दू, दिल्ली अर्दू अकेडमी के वाइस चेर्मेन के तोर पर अर्दू के तर्वीज औ तरकी में बराबर सरगर्म और आपके इंतहाई महबूब और मकबूल शायर डॉक्टर माजिद देवबंदी साहब से मैं बसद इलतमास इस गुजारिश कर रहा हूँ कि तश्रीफ लाएं और अपने कलाम से मुशायरे को उसकी मेराज तक महँचाएं डॉक्टर माजिद देवबंदी साहब असलाम अलेकुम हज़रात मुशायरे की मलाई या तो बाई तरफ है या बिलकुल दाई तरफ है तो मैं चाहता हूँ कि सामने आ जाएं तो फिर सामने से वार हो मेरी गुजारिश है अगर ये कुरसियां भर जाएंगी तो कुरसियों का वकार बढ़ जाएगा नहीं तो आजकल कुरसियों पर वो लोग है जिने कहीं और होना चाहिए अटफाक है आप आ जाएं तो बहुत शुक्रिया नहीं आएं तो तो भी शुक्रिया और आप लोग तो आजाओ यार तुम्हारे जुम्ले बहुत अच्छे अच्छे जुम्ले आए सद्रे आली वकार मौतरम मेमूद रह्वानी साहब हमारे मुशायरों की हमारी शायरी की रिवायतों के ताज़दार मौतरम अजर इनायती साहब सफे सामाईन में लोग जो बैठे हैं उनके लिए एक मिस्रा है उसको बदलने की अजाज़त चाहता हूँ मिस्रा यह है जो जर्रा जिस जगह है वही आफ़ताब है लेकिन यहां वो मिस्रा सादिक नहीं आता मिर्जा साब वहां मिस्रे को इस तरह पढ़ा जा सकता है कि जो शख्स जिस जगह है वही आफ़ताब है मुशायरों में हम बहुत सारे तमाशे करते हैं लेकिन ऐसे मुशायरों में आकर अपनी इसला करने का मौका मिलता है आप बड़े लोगों के दर्मियान एक तालिब इल्म हाजिर है मेरी इसला फर्मा दीजिए कुछ अशार में पेश कर रहा हूँ अल्लामा को याद करने के हवाले से आज के मेफिले मुशारा बुनाकित की गई मुन्तजमीन और इकबाल अकेडमी को मैं मुबारक बात देता हूँ कोशिश करूँगा के फिकर इकबाल के दाइरे में रहकर कुछ अशार आपके खिदमत में पेश करूँ दौाएं मिल गई तो मेरी खुशनसीबी है नहीं तो आप मुझसे करते ही है समात वर्माएं के निराले मुझतहिद हैं नक्षे पा के साथ चलते हैं निराले मुझतहिद हैं नक्षे पा के साथ चलते हैं हवा से लड़ने वाले अब हवा के साथ चलते हैं निराले मुझतहिद हैं नक्षे पा के साथ चलते हैं हवा से लड़ने वाले अब हवा के साथ चलते हैं तपिश मुम्किन है इनकी अर्ष आजम तक पहुँच जाए मेरे जलते हुए आंसु दूआ के साथ चलते है तपिश मुम्किन है इनकी अर्ष आजम तक पहुँच जाए आदब कहने तपिश मुमकिन आपको दाद भी देनी है दोस्तो बड़े शायरों को तो आपने दाद दी एक बच्चा भी है तपश मुमकिन है इनकी अरश-आजम तक पहुँच जाए जरह सी हवाज जरह सी बढ़ जाए तब इस मुम्किन है इनकी अर्शे आजम तक पहुँच जाए मेरे जलते हुए आंसु दुआ के साथ चलते हैं मेहमुद भाई इन तमाम बुजरगाने अदब के हवाले से आप सब की नजर करता हूँ के शबे मेराज महरो माहो अंजम की गुजरिश थी मलाइदा फरमाए शबे मेराज महरो माहो अंजम की गुजरिश थी चलो हम भी तुम्हारे नक्षे पाके साथ चलते हैं आए हाए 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 शबे मेराज महरो माहो अंजम की गुजरिश थी चलो हम भी तुम्हारे नक्षे पाके साथ चलते हैं अज़ आप निराले मुझतहिदे नक्षे पाके साथ चलते हैं हवा से लड़ने वाले अब हवा के साथ चलते हैं अज़ आप चंशेर और पेश करता हूँ मलाइदा फर्माएं यहां तक्रीर करके मैं कोई गुस्ताखी नी करूंगा मुशायर एक अलग चीज़ है लेकिन आज के मुशायर एक मखसूस नशस्त की शक्लिक्तियार की हुए है इसलिए कोशिश करूंगा एक दू अच्छे शेर सुना सको मलाइदा फर्माएं कि हम लोगों को सताने का मैयार एक है हम लोगों को सताने का मैयार एक है चेहरे अलग अलग सही किरदार एक है हम लोगों को सताने का मैयार अदब एक है बड़ा शेर है साथ, वाब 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 चेहरे अलग सही किरदार एक है पहली जंग अजीम एक गुनेगार आपकी खिद्मत में शेर पेश करता है तीन सो तेरा मुजाहिद वहां की तादाद बहुत चेहरे अलग अलग सही किरदार एक है सच ये है इस गुबीले में जीदार एक है उस पार बेश मार हैं सच ये है इस गुबीले में बगर आका लिसे लोगे कोई हैसेती नहीं हमारी पहली जंग इसलिए हम जीते कि हमने आपके हुक्म की तामील की दूसरी जीती हुई जंग इसलिए हार गए कि मेरे आका ने कहा था यहां से नहटना और हम हट गए बेशक्ष्ट तो बात रहनुमाई की है सच यह है इस कबीले में जीदार एक है उस पार बेशुमार है इस पार एक है बढ़के हुए हैं हम तो खुद अपनी खताओं से बढ़के हुए हैं हम बढ़के हुए हैं हम बढ़के हुए हैं हम तो खुद अपनी खताओं से वरना हमारा काफला सालार एक है वाह वाह बढ़के एक खुदा एक रसूल एक किता बढ़के हुए हैं हम हमारा काफला सालार एक है मैं बुजरुगों की और आप सब की दुआइं चाहता हूँ कि बैयत तलब बदलते रहे करबला के साथ अज़र भाई बैयत तलब बदलते रहे बैयत तलब इतफाक है कि कल हजरत इमाम हुसेन रज़लत अलानू का यहों में पैदाईश भी था मेकल जबलपूर में था अलहमदुलिल्ला वहां सुनी हजरात इसमेफिल का इतमाम करते हैं बहुत बड़ा मेसेज जबलपूर से पूरी दुनिया में गया कि कुछ लोगों ने तमाम आइमा को सहाबा को कुछ लोगों को अपना बना लिया हाला के वो सब के हैं बहुत अच्छा मेसेज गया और हमारी बलके असली एक अकीदत तो हमी रखते हैं सच ये है इस गबीले में जीदार एक है उस पार बेशुमार है इस पार एक है बटके हुए हैं हम तो खुद अपनी खताओं से वरना हमारा काफला सालार एक है बैयत तलब बदलते रहे करबला के साथ बलाईदा फरमाएं बैयत तलब बदलते रहे करबला के साथ अपनी जगा हुसेन का इनकार एक है भई बहुत अच्छा है बहुत अच्छा है बैयत तलब बदलते रहे कर्बला के साथ पूरी कर्बला की तारीख दो में बैयत तलब बदलते रहे कर्बला के साथ जात कहने है अपनी जगा हुसेन का इनकार एक है बढ़के हुए है हम तो खुद अपनी खताओं से अदाब वरना हमारा काफला सालार ए एक है. इजाज़त उ तो तीन शेर और तहट में उसका बाता रहना है. मलाइधा फरमाएं. प économिश करता हूं के जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है. जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है. वाकार हमने हमेशा बना के रखा है. जहां से अपने गमों को छुपा के रखा है वकार हमने हमेशा बना के रखा है बशर तो क्या है फरिश्टे भी रोपड़े सुनकर ये किसका सर है जो नेजे पे लाके रखा है सुभानलाः बशर तो क्या है फरिश्टे भी रोपड़े सुनकर बशर तो क्या है फरिश्टे भी रोपड़े सुनकर ये किसका सर है जो नेजे पे लाके रखा है इकबाल एकडमी के तमाम जिम्मेदारान सरपरस्तों की नज़ ये शेर रॉक्साब समात वर्माएं ये किसका सर है जो नेजे पे लाके रखा है मुझे यकी है बुझा ही नहीं सकेगा कोई मुझे यकी है बुझा ही नहीं सकेगा कोई चराग हमने हवा में जला के रखा है मुझे यकी है बुझा ही नहीं सकेगा कोई चराग हमने हवा में जला के रखा है बशर तो क्या है फरिश्टे भी रोपड़े सुनकर ये किसका सर है जो नेजे पे लाके रखा है बड़ी महबबत आपने अपने खादिम को दी हमारे कुछ अहबाब जहानाबाद से भी आए हैं मौदा से भी आए हैं कुर्बो जवार से भी आए हैं ये अर्दू की महबबत की कशिश है और ये जो बीच में सहाफियों का हलका है ये तो माशाला अल्ला सलामत रखे अगर इनकी तारिफ न कीज़े तो शायद बेमाना होगा वाकितन आपकी तारिफ करनी चाहिए इसलिए कि आज कुछ लोग तो सहाफत में पूछते है पिये महाँस से के हमें क्या बोलना है क्या लिखना है वहाँ आदमी सच बोलने की हमत करे तो बहुत बड़ी बात है मैं कुछ शेर आपकी नजर करता हूँ तरन्नम से पढ़ना चाहता हूँ मलाइज़ा फरमाई ये घजल आप तक पहुँची नहीं होगी लेकिन इन्शालला फिकर इकबाल के दाइरे में ही रहकर कोशिश करूँगा आजजी जब किसी इनसान में आजाती है और अच्छा करूं मैं जरस सो मत थोड़ा माईक अच्छा कर दो बढ़ा दो आवाज तो आजजी जब किसी इनसान में आजाती है आज जी जब किसी इनसान में आ जाती है रब की ताइद भी पहचान में आ जाती है रब की ताइद भी पहचान में आ जाती है बहुत शुक्री आप जैसे भी सुनें आपकी महबबत इतने बड़े लोगों के दर्मियान एक जुम्ला कहने की जसारत कर रहा हूँ चौदा सो साल में इस मौजू पर कोई शेर अब तक नहीं कहा गया बहुत अच्छी निजामत आपने की अला आपको खुश रखे एक लम्हे में उसे बख्ष दिया आकाने अगर सच बलो तो मुझे आपकी दुआए चाहिए एक लम्हे में उसे बख्ष दिया आकाने हिंदा जब हल्का एमान में आजाती है एक लम्हे में उसे बख्ष दिया आकाने हिंदा जब हल्का एमान में आजाती है रब की ताईद भी पहचान में आजाती है समात फरमाएं चार साल मरकजी हुकुमत को हो गए हुकुमते तो आती रहती है जाती रहती है लेकिन हमारा मामला यह है कि हम सिर्फ और सिर्फ दूसरों को बुराईयां देते हैं अपने दामन में नहीं जागते मैं गुनेगार हूँ मैं अपना इतसाब करने की कोशिश करता हूँ मलाइज़ फरमाएं वाज़ तोर पर अल्ला ने फरमा दिया कुरान करीम में कि जो तुमारे गुना आयाशियां जिना जब बहुत बढ़ जाएगा तो मैं तुम पर जालिम बादशा मुसलत कर दूँगा हम दूसरों से शिकायते करते हैं मैं शिकायत नहीं करता हूँ मैं तो अपनी इसला की कोशिश करता हूँ रब की ताईद भी पहचान एक आद फोटो आप भी कीट दीजे हमारे गर बताना पड़ता है किसकी शहर में गए थे मुशायरे में सच है के नहीं इसलिए मैंने एक लम्हे में उसे बख्ष दिया आकाने हिंद जब हल्क ए इमान में आ जाती है कर दिया जाता है मलाईदा फरमाएं दोस्ता कर दिया जाता है जालिम को मुसलत उस पर कर दिया जाता है जालिम को मुसलत उस पर गुम रही जब भी मुसल्मान में आ जाती है गुम रही जब भी मुसल्मान में आ जाती है रब की ताईद भी पहचान में आ जाती है इन्शालला माहे रमजान अलमुबारक 20-25 दिन में आने वाले उस हवाले से एक शेर आपकी नजर करता हूँ जिस्म कमजोर हो कितना भी किसी मौमिन का जिस्म कमजोर हो कितना भी किसी मौमिन का एक तवाना इसी रमजान में आ जाती है बई सुभान अल्ला सुभान अल्ला सुभान अल्ला अदब बड़ी नाए फिर पढ़ता जरा अच्छे से नवास दीजे और खुश हो जाएगा आपका चोटा बाया जिस्म कमजोर हो कितना भी किसी मौमिन का एक तवाना इसी रमजान में आ जाती है रब की ताईद भी पहचान में आ जाती है रब की ताईद भी पहचान में आ जाती है पूरे खुरान करीम में अल्ला ताला ने ऐसा लहजा किसी सूरत में इस्तमाल नहीं किया जैसा लहजा सूर रह्मान में इस्तमाल किया है पहले नहमतें गिनवाई फिर फरमाया है तो तुम अपने रब की कौन कौन सी नहमतों को जुटलाओगे मैंने ल्जा से दूड गी कि एल्ला मीँ एक शेर मुझे अता कर दे अल्ला ने एक शेर अता कर दिया मुलाइद फरमाएं रब की ताइद भी पहचान में आ जाती है अपने बंदों को तबाही से बचाने के लिए मलाइदा फर्माए अपने बंदों को तबाही से बचाने के लिए आगई सूरह रह्मान में आजाती है आगई सूरह रह्मान में आजाती है रब की ताईद भी पहचान में आजाती है बहुत बहुत शुक्रिया जो घजल के मतवाले हैं घजल के रुमानी लहजे को पसंद करते हैं उन्हें मुझसे शिकायत रहती है कि मैं मुझसे शिकायत रहती है कि मैं मुझसे क्या लेकर आ गया लेकिन क्या हर शायर का जुट बोलना जरूरी है पूरी गजल की तारी खुटा कर देख लीजिए महभूब ने जुल्फे बिगेरी और बारिश होने लगी महभूब ने जरा खुबसुरत आँखें हमारी तरफ की तो एकदम मैं खाना बन गया वगएरा वगएरा लेकिन बाराल रुमानियत एक लहजा है घजल का लेकिन मुझे लाने तवफिक दी है तो मैं कोशिश करता हूँ आज के सदरे मुशारा मेहमूद रहमानी ये दूसरी जिन्दगी वाले महमूद रहमानी हमें मिले यह हर साल जाते है माहे रमजान में उम्रे के लिए एक बार चले गए थे फिर अल्ला नहीं ने दुबारा हमारे लिए भेजा हमारी खुशनसी भी है आपकी नजर करता हूँ गेब से मेरी मदद के लिए आता है कोई जब भी कश्टी मेरी तूफान में आजाती है बाई डाक्टर साब क्या कहने है जब भी कश्टी बहुत शुक्रिया क्या कहने मेरी मदद के लिए आता है कोई जब भी कश्टी मेरी तूफान में आजाती है यह शेर डाक्टर माजिद दियुबंदी ही कह सकते हैं आप सुभान ला अला अला ने आता कर दिया रब की ताईद भी पहचान में आ जाती है जमील खेराबादी हमारे दोस्त बेटें तरन्नुम पढ़के गई कानपुर की नुमाइंदागी अलहमदुल्ला यह पूरी में दोस्तों के आप सब के हैं आखरी शेंट पैश करता हुं दिल से पढ़ता है कोई सुरह 1 यासीन तो फिर इन से पृष है ना मैं एक वाल एक्टमि के परोग्रय से फनी ख़ूँ पढ़ रहा हूं बेशक दिल से पढ़ता है कोई सूरे यासीन तो फिर रोशनी एक नई बे जान में आ जाती है वाँ रख साब वाँ रख साब क्या कहना सबानला सबानला दिल से पढ़ता है कोई सूरे यासीन तो फिर रोशनी एक नई बे जान में आ जाती है रब की ताईद भी पहचान में आ जाती है घजल का मकता तेरी मेराज तो बस तेरा खुदा ही जाने मेरी मेराज के मैं तेरे कदम तक पहुँचा वाँ तो हजरत हसान बिन साबित की ये मेराज थी के हुजूर ने उन्हें अपना मिम्बर अता किया और मुझ तालिब इल्म की ये मेराज है के मैं इतने बड़े लोगों के दर्मियान आपके खिदमत में तालिब इल्म के ऐसे जाए सामने अदाब सामने बेट के पढ़ते हैं जो नाते माजिद सामने बेट के पढ़ते हैं जो नाते माजिद एक चमक हजरत हसान में आजाती है सामने बेट के पढ़ते हैं जो नाते माजिद एक चमक हजरत हसान में आ जाती है आज जी जब किसी इनसान में आ जाती है रब की ताईद भी पहचान में आ जाती है बहुत शुक्रिया आदे अबे कुछ और आपी कुछ आने वाले एक दो से रोट आदे मावाला तो गीत मैंने कोई नहीं कहा अच्छा फिल्वदी कहें के पढ़ दीजे आपके लिए क्या है अच्छा मैं दो तीन शेर एक घजल के पढ़ दू मिर्जा साब जाएगा ने आप पर तो लें दो तीन मिनट के और बात अच्छे लोग कहा नसीब होते हैं हमारे मुशायरों का अलमिया ये है असीम भाई कि हमें मुशायरों में सामईन के मेयार पर मजबूरन उतरना पड़ता है लेकिं जहां आप जैसे सामईन हो वहां तो वैसे शायर की हवा खराब रहती है खराब शेर पड़ी नहीं सकता अपने अतवार से बेतर पड़ता है मैं चंद शेर आपके हुकम पर पड़ता हूँ उसके बाद इजाज़त सामान इतिजारत मेरा इमान नहीं है हर दर पे जुके सर्ये मेरी शान नहीं है हर लवज को सीने में बसा लो तो बने बात हर लवज को सीने में बसा लो तो बने बात ताको में सजाने को ये कुरौा नहीं है ताको में सजाने को ये कुरौा नहीं है हर दर पे जुके सर ये मेरी शान नहीं है आदाब अल्लाह मेरे रिस्क की बरकत ना चली जाए दोस्तों बहुत शुक्रिया आदाब अल्लाह मेरे रिस्क की बरकत ना चली जाए दो रोज से घर में कोई महमान नहीं है वाह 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 अल्ला मेरे रिस्क की बरकत न चली जाए दो रोज से घर में कोई मेहमान नहीं है हर दर पे जुके सर ये मेरी शान नहीं है हमने तो बनाए हैं समंदर में भी रस्ते मलाजा फरमाए हैं हमने तो बनाए हैं समंदर में भी रस्ते यो हम को मिटाना कोई आसान नहीं है सुभान आलला सुभानला अदा यो हमको मिटाना अदा हमने तो बनाए अदा बहुत शुक्रिया हमने तो बनाए समंदर में भी रस्ते यो हमको मिटाना कोई आसाना है अर दर पे जुके सरे मेरी शाना हादब इकबाल एकडमी की तरफ से ये शेर मैं आप सब की नजर करता हूँ और आप सब की तरफ से मुन्तजमीन और जिम्मेदारान और सरपरस्ताने इकबाल एकडमी की नजर करता हूँ ये शेर कुछ लोग जो मुताला नहीं करते वो ये कहते हैं कि फिक्र पाकिस्तान के मौजित थे इकबाल ये बिलकुल जोट है और इकबाल तो 28 में दुनिया से चले गए थे पाकिस्तान 47 में बना एक खत अभी पिछले हफ़ते डॉक्टर जावेद इकबाल का मेरी नजर से गुजरा जो उन्होंने बाकाइदा लिखा है अपने वालिद के बारे में कि बारहा उनसे गुफटगू होती थी बारहा अल्लामा ने फरमाया कि तकसीम हिन नहीं होनी चाहिए अब हो गई वो तो एक फैसला था लेकिन पाकिस्तान के बनने में इकबाल का कोई हाथ नहीं था इकबाल जिस तसवर की बात करते थे उस तसवर को हमने छोड़ दिया आज इकबाल एकडमी के हवाले से जुमला मैंने इसलिए अर्स किया कि उन फिरकपरस्तों को बता दीज अब भी हैं रोशन दो चार उमीदों के दिये अब भी हैं रोशन माजी की हवेली अभी वीरा नहीं है दो चार उमीदों के दिये अब भी हैं रोशन माजी की हवेली अभी वीरा नहीं है हर दर पे जुके सरीए मेरी शान नहीं है सामाने तिजारत मेरा इमान नहीं है सुभान आल्ला